नमस्ते, AIM of LEARNING में आपका स्वागत है। आज हम संस्कृत पीयूषम् कक्षा 7 की पुस्तक से द्वादशः पाठ यानी कि 12वें पाठ का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है आदि कवि वाल्मीकि। आदि कवि वाल्मीकि। पाठ शुरू करने से पहले जिसने भी मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वह सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपको अपडेट तुरंत मिल सके। अब हम पाठ का अनुवाद शुरू करते हैं। पुरा वाल्मीकि नाम एकः ऋषिः आसीत्। प्राचीन काल में वाल्मीकि नाम के एक ऋषि थे। एकदा सह शिष्ये सह स्नातु तमसा नद्या तीरम आगच्छत्। एक दिन वह शिष्यों के साथ स्नान के लिए यानी नहाने के लिए तमसा नदी के तीरम तट पर गए। मार्गे स व्याधेन विद्धम एक क्रौच पक्षिणम पश्यत। मार्ग में रास्ते में उन्होंने व्याधेन माने शिकारी द्वारा विद्धम मारा गया एक क्रौच नामक पक्षी को देखा। सहचरस्य वियोगेन व्याकुलताया, सहचर के वियोग से यानी साथी के वियोग से व्याकुल क्रौची रोदनम उच्चे क्रदनम अशृणोत्। उन्होंने क्रोची के जोर जोर से रोने के आवाज को सुना। तत्श्रुत्वा उसको सुनकर के, तस्या दयनीय दशा दृष्ट्वा उसकी दयनीय दशा को देख करके, च कारुणिक ऋषि वह दयालु ऋषि, कारुणिक माने दयालु ऋषि, द्रवितो अभवतम द्रवित हो गए। क्रौच कृदांत जातः ऋषि क्रौची के इस प्रकार वियोग करने के कारण ऋषि शोक, ऋषि का शोक श्लोक रूपेण श्लोक के रूप में तस्य मुखात उनके मुख से एवं निरगच्छत इस प्रकार से निकला। मा निषाद प्रतिष्ठाम त्वम गतम शाश्वतीम शमाह यत्क्रौच मिथुनादिकम अवधीह काम मोहितम। प्रतिष्ठाम माने सम्मान, शाश्वती समा अनेक वर्षों तक या चिरकाल तक। क्रौच मिथुनादिकम क्रौच पक्षी के जोड़े में से एक को अवधि माने मार दिया। हे निषाद, तुम्हें कभी भी शांति और अनेक वर्षों तक शांति और सम्मान प्राप्त नहीं होगा, क्योंकि तुमने क्रौच के जोड़े में से एक को काम में मोहित एक की तुमने जो है हत्या कर दी थी।